Hello dear student, I Muslima Aslam. This is a lecture of data compression. Today we are going to discuss about LZ77 decoding. So student, previous lecture में हमने देखा था LZ77 की encoding देखी थी। I hope आपको encoding अच्छे से क्लियर हो गई होगी। तो आज हम देखेंगे LZ77 की decoding. तो जो आपका जो एल जेड सेवन की इनकोडिंग से जो आपका फाइनल सोल्यूशन आया था वो ये आया था कुछ निकल के, जो आपकी ऑफसेट और कोड लेंथ और कोड वर्ड की जो वैल्यूज़ आई थी वो इस तरीके से आई थी। तो जो प्रीवियस आपके वीडियो लेक्चर था जिसमें हमने इनकोडिंग की बात की थी, तो उसमें आपका जो फाइनल रिजल्ट था वो ये निकल के आया था। तो इसी रिजल्ट से लेके हम इसकी Decoding करके दिखाएंगे। तो विंडो का साइज़ आपका क्या है, वही जो पुराने हमारा था उसका विंडो का साइज़ थर्टीन है और लुक अहेड बफर आपका सिक्स है। तो और ऑफसेट ये आपका ट्रिपलेट होता था, जो दूसरा पॉइंट होता था ट्रिपलेट, यानी कि ओ एल सी। ओ आपका क्या होता था ऑफसेट, एल आपका होता था लेंथ ऑफ कोड और सी आपका होता था कोड वर्ड्स। तो सबसे पहले हम बात करेंगे जो हम एक एक करके लेते रहेंगे। तो ये हमारे सेवन है, सेवन आपके ये फाइनल आंसर आए थे। तो पहला वाला देखेंगे, सबसे पहले फर्स्ट देखेंगे। यहाँ पर जैसे जैसे Decoding में क्या क्या होता है कि यहाँ पर जैसे जैसे आप डिकोड करते जाएंगे तो उससे सर्च बफर में डालेंगे। जैसे जैसे आप जो चीज़ डिकोड करोगे उसे सर्च बफर में डालोगे और लुक अहेड बफर जो होगा वो आपका ब्लैंक रहेगा। यहाँ पर तो इस क्वेश्चन को देख लेते हैं कि यहाँ पे जो आपका पहला है, पहला ऑफसेट जो है यहाँ पे ट्रिपलेट, पहले ट्रिपलेट की वैल्यू जो ऑफसेट की है वो ज़ीरो है, यानी कि जो सर्च बफर है वो एम्प्टी था, इसलिए ऑफसेट की वैल्यू क्या थी, ज़ीरो है। और कोई कोड मैच नहीं हो रहा था, कोई कोड ऑफ लेंथ मैच नहीं हो रही थी, जब उसमें कुछ वैल्यू ही नहीं थी तो वो क्या है, उसकी कोड लेंथ भी आपकी ज़ीरो है। और कौन सा कैरेक्टर मैच नहीं हुआ, सी ऑफ सी, ठीक है। तो सबसे पहले हम इसके लिए विंडो बनाएंगे। तो हमने वही किया, मैंने इन्हीं को एक एक को सामने रख दिया विंडो के और फिर बनाया है। तो हम इस क्वेश्चन को देख लेते हैं। सबसे पहले हमने विंडो बनाई है, फर्स्ट ऑफसेट से विंडो बनाई है और विंडो में हमारा क्या था कि ज़ीरो ऑफ ज़ीरो जो था वो आपका ऑफसेट था, यानी कि अभी कोई ऑफसेट की वैल्यू ज़ीरो है, लेंथ ऑफ कोड भी ज़ीरो है, यानी कि कोई मैच नहीं हुआ, सी ऑफ सी यानी कि कौन सा कैरेक्टर मैच नहीं हुआ है। तो जो कैरेक्टर मैच नहीं हुआ उसको हम डाल देंगे सर्च बफर में। तो हमने सर्च एक विंडो बना ली और सर्च बफर में हमने सी डाल दिया, ठीक है। अभी हमारा स्टार्टिंग हुआ था, तो पहला तो आपका कंप्लीट हो गया। दूसरा आपका जो आया था उसकी वैल्यू भी, ऑफसेट की वैल्यू भी ज़ीरो थी, क्योंकि हमने क्या कहा है यहाँ पर, यहाँ पर जैसे ही आप डिकोड करते जाएंगे तो आपका क्या होगा, उसमें सर्च बफर में डालेंगे और लुक अहेड बफर आपका ब्लैंक रहेगा। तो जैसे ही हमने डिकोड करने के लिए सी ऑफ सी आपका कहाँ जाएगा, सर्च बफर में आ गया। दूसरा देखेंगे, दूसरे की जो वैल्यू है ऑफसेट की वो भी ज़ीरो है, लेंथ ऑफ कोड भी ज़ीरो है, यानी कि जो दूसरा आपका कैरेक्टर आया सी ऑफ ए, यानी कि ऑफ सी ऑफसेट है वो भी ज़ीरो है, अभी खाली है आपका, और जो कैरेक्टर है वो लेंथ ऑफ कोड है वो भी कोई मैच नहीं हुआ है, और आपका जो कोड वर्ड है सी ऑफ सी यानी कि जो कैरेक्टर है वो क्या है, सी ऑफ ए। तो सी ऑफ ए जो है वो आपका क्या होगा कि सी ऑफ ए अभी कोई कैरेक्टर आया जो कि मैच नहीं हुआ, तो वो भी आपका कहाँ जाएगा, सर्च बफर में। तो हमने उसको भी सर्च बफर में डाल दिया। अब थर्ड वाले को देखेंगे, थर्ड वाले में आपकी ऑफसेट की वैल्यू ज़ीरो है और लेंथ ऑफ कोड भी ज़ीरो है और जो आपका कोड वर्ड है वो है सी ऑफ बी। तो सी ऑफ बी भी अभी कोई मैच नहीं हुआ है क्योंकि सारी चीज़ें ज़ीरो ज़ीरो हैं, तो ये भी आपका सर्च बफर में जाएगा। ठीक है, उसके बाद नेक्स्ट आएगा आपका जिसका ऑफसेट भी ज़ीरो है, लेंथ ऑफ कोड भी ज़ीरो है और आपका जो कैरेक्टर आया है जो है सी ऑफ आर, वो भी आपका क्या है मैच होगा, तो वो भी आपका कहाँ चला जाएगा, आपका सर्च बफर में चला जाएगा। ठीक है, ये सर्च बफर हम ऐसे बना लेंगे सिंपली, लेकिन जो भी ए सी है इसको बाद में देखेंगे जब हम इस वाले कोड पे आएंगे। ये ए सी की बात हम बाद में करते हैं, ये हम सिंपली ऐसे बना लेंगे सी ए बी आर. आपके सर्च बफर में भी कितने कैरेक्टर आ गए, चार कैरेक्टर आ गए सी ए बी आर. ठीक है, और लुक अहेड बफर अभी आपका खाली है। अब जैसे ही आपका जो लास्ट कोड है, जैसे ही आपका ये फिफ्थ कोड है, यानी कि फिफ्थ कोड है, उसका जो ऑफसेट है उसकी वैल्यू क्या है, थ्री है और लेंथ ऑफ वन है और सी ऑफ सी, यानी कि आपके थ्री ऑफसेट में अब थ्री वैल्यू, तो ऑफसेट में ऑफसेट आपका कहाँ होता है, सर्च बफर में होता है। तो सर्च बफर में हम गिने देखेंगे सबसे पहले जो हमारी ऊपर वाला ये डाई ऊपर वाली जो विंडो है, विंडो में सबसे पहले लुक अहेड बफर के बाद आपका वन टू थ्री से गिनना स्टार्ट करिए। वन पे आपका आर है, बी पे आपका पॉइंटर ये मूव करना स्टार्ट करता है, तो उसको वन पे आर मिला, टू पे वी मिला और थ्री पे आपको उससे क्या मिला, थ्री पे ए मिला। यानी कि ए, ये पॉइंटर आपका ए पे आके रुक जाएगा क्योंकि उसने ऑफसेट की वैल्यू थ्री दी है, तो पॉइंटर ए पे आके रुक जाएगा। वो ए से देखेगा कि कौन, कि ए से ए मैच हुआ है, तो ए जो मैच हुआ है वो कहाँ डालेगा, लुक अहेड बफर में। तो उसने लुक अहेड बफर में ए डाल दिया और जो फिर सी ऑफ सी यानी कि कोड वर्ड जो था वो हमारा मैच नहीं हुआ था, तो वो भी उसने को किस में डाल दिया। उसके बाद उसको कौन सा कैरेक्टर मिला, सी ऑफ सी, जो हमारा लुक अहेड बफर में आ जाएगा, जो उसको मैच नहीं हुआ था। तो ए और सी आपके लुक अहेड बफर में आ गए। ठीक है, उसके बाद जब हम इसके लिए बनाएंगे तो इसके लिए बनाएंगे तो हमारे अब लुक अहेड बफर में कितनी चीज़ें आ जाएंगी, C A B R A C, क्योंकि ये ए सी भी है वो भी अब सर्च बफर में आ जाएगा और लुक अहेड बफर आपका खाली हो जाएगा। ठीक है, अब अब जब दूसरे वाले के लिए करेंगे टू, अब जब दूसरा जो आपका फोर्थ है, फोर्थ जो ट्रिपलेट सॉरी सिक्स ट्रिपलेट है, सिक्स ट्रिपलेट के लिए देखेंगे, सिक्स सिक्स ट्रिपलेट में ऑफसेट की वैल्यू टू है, लेंथ ऑफ कोड वन है और C of C C of D जो है वो आपका कोड वर्ड है। ठीक है, तो आप सिक्स आप सिक्स उसकी बात करेंगे। अभी आपका क्या है, विंडो में सर्च बफर में चला गया है C A B R A C, C चला गया है और लुक अहेड बफर खाली है। लेकिन अब आपके पास नया जो सिक्स है, सिक्स आपके पास कोड आ गया है जिसमें आपकी ऑफसेट की वैल्यू टू है, लेंथ ऑफ कोड वन है और कोड सी ऑफ डी यानी कि कोड वर्ड जो है वो आपका डी है। तो लेंथ ऑफ टू यानी कि पॉइंटर आप मूव करना स्टार्ट करेगा ऊपर वाले में। तो सी पे मिला वन, ए पे मिला आपको टू, तो ए आपका क्या हो जाएगा, कॉपी हो जाएगा लुक अहेड बफर में। और कौन सा कैरेक्टर मिलना आपको बंद हो गया था जो मैच नहीं करा, वो है डी, तो आप डी लिख दोगे, ठीक है। तो आपका ए डी आ गया। अब जो आपका ए डी है वो भी आपका पहुंच जाएगा सर्च बफर में। तो हम जो इसके लिए विंडो बनाएंगे सिक्स के लिए, तो विंडो हमारी कुछ इस तरीके से बनेगी, ठीक है। आपने ये विंडो डिज़ाइन कर लीजिएगा जिसमें आपका आ गया C A B R A C A D, A D जो आपका लुक अहेड बफर में गया था अब वो यहाँ चला गया। अब आपका सर्च बफर में इतने करेक्टर आ गए आपके, कितने आ गए, C A B R A C A D आ गया। और अब आपका लुक अहेड बफर खाली है। अब जैसे ही हम क्या करेंगे, हम बात करेंगे सेवन की, ठीक है। सिक्स तो हो गया था आपकी, सॉरी मैं यहाँ इसको मैंने सिक्स लिख दिया, आप यहाँ सेवन कर लीजिएगा और ये एट होंगे, ठीक है। अब हम सेवन की बात करेंगे, तो सेवन पे जैसे ही हम आएंगे तो सेवन पे हमारा क्या होता है कि सेवन कैरेक्टर मिल रहा है, यानी कि ऑफसेट की वैल्यू सेवन मिल रही है, यानी कि सेवन मैच होगा। तो हम अपनी पुरानी विंडो में देखेंगे, पुरानी विंडो में हम सबसे पहले क्या करेंगे कि सेवन कैरेक्टर तक जाएंगे। तो सबसे पहले ए डी जो है वो वन पे है, ए टू पे है, सी थ्री पे है, ए आपका फोर पे है, आर फाइव पे है, बी सिक्स पे है, ए सेवन पे है। तो ए जो है वो सेवन पे, यानी कि ए जो है आपका सेवन कैरेक्टर पे मिला है आपको ए, तो ए आपका यहाँ कॉपी हो जाएगा। लेकिन ए उस सेवन कैरेक्टर मिला है और कितने कोड आपको मिले, लेंथ ऑफ कोड कितने मिले, फोर, यानी कि फोर कोड मैच होंगे ए से इधर की साइड, यानी कि ए बी आर ए, यानी कि इतने कोड मैच हो जाएंगे ए बी आर ए, ये आपके कोड मैच हो जाएंगे। तो आपने ए बी आर ए यहाँ लुक अहेड बफर में ले लिया, ठीक है। ए बी आर ए आपने लुक अहेड बफर में ले लिया। अब आपका जो लुक अहेड बफर में ए बी आर ए आया है, जब वो इस सेवन के लिए जब विंडो बनेगी तो ये सारी चीज़ें कहाँ चली जाएंगी आपकी, ये चली जाएंगी सर्च बफर में, यानी कि ए बी आर ए जो है वो आपका अब सर्च बफर में आ जाएगा। तो यहाँ पे आपका जो है A B R A search buffer में आ गया। अब सर्च बफर में कितने कैरेक्टर आपके आ गए सेवन विंडो के लिए, C A B R A C A D A B R A R, यानी कि अब आपका A B R A R भी आपका सर्च बफर के अंदर आ गया। अब आपका लुक अहेड बफर खाली है। तो लुक अहेड बफर खाली है, इसका मतलब कि आपके जो ये वाला भी ऑफसेट है वो भी बाकी बचा है, ये जो सेवन एट वाला, तो एट वाले लुक अहेड बफर में अब क्या है, थ्री ऑफसेट है, थ्री आपका क्या है, ऑफसेट है। तो थ्री ऑफसेट गिनना स्टार्ट करेंगे आप। सबसे पहले आपकी जो प्रीवियस विंडो बन के आई है, प्रीवियस विंडो ये बन के आई है, इसमें गिनेंगे पॉइंटर आपका कहाँ आएगा, वन टू थ्री, यानी कि पॉइंटर आपका आर पे आ जाएगा। और आर से कितने कैरेक्टर मैच होने, फाइव, लेकिन आपका पॉइंटर तो थ्री पे है, पॉइंटर थ्री पे फाइव कैरेक्टर मैच हो रहे हैं। तो हम सबसे पहले क्या करेंगे, आर ए आर को कॉपी कर लेंगे। हमने आर ए आर को कॉपी कर लिया, फिर दोबारा से आर पे जाएंगे, दोबारा से आर पे जाएंगे पांच कैरेक्टर करने के लिए, तो आर और ए कॉपी कर लेंगे, ठीक है। आर और ए कॉपी कर लेंगे, हमारे फाइव हो गए, वहीं रुक जाएँगे, ठीक है। सबसे पहले हम क्या गए, थ्री पे गए, थ्री पॉइंटर पे गए, तो थ्री से हमने ती, तीन इधर के मैच किए, मूव किए, लेकिन फिर से हम दोबारा आर पे जाएँगे और जब तक फाइव करेक्टर हमें नहीं मिल जाते हम वहीं तब तब तक उसको वहीं आर से मूव करेंगे। जैसे जितने करेक्टर आपको दे रखे हैं तो हम आर और ए मिला, हमने आर ए कॉपी कर लिया। तो अब हमारा कौन सा कैरेक्टर मिलना बंद हो गया था, डी। तो डी कैरेक्टर हमारा मिलना बंद हो गया था, हमने डी यहाँ पे ले लिया, ठीक है। अब हमारे कितने कैरेक्टर आ गए, जैसे यहाँ पे आर कैरेक्टर मिलना बंद हो गया था तो हमने यहाँ पे इसलिए आर एक और ले लिया था, ठीक है। ऐसे ही यहाँ पे आपका जो डी कैरेक्टर था वो मिलना बंद हो गया तो आपने यहाँ पे डी ले लिया, यानी कि अब आपका लुक अहेड बफर में आ गया R A double R A D. तो अब जो ये लुका बफर, लुक अहेड बफर में आया, जब इसके लिए विंडो बनेगी नेक्स्ट, तो इस विंडो में सारी चीज़ें क्या होंगी आपकी सर्च बफर में आ जाएँगी। तो जो सर्च बफर में आ जाएँगे, लुक अहेड बफर आपका फ्री हो जाएगा। तो आपके जो कोड जनरेट होके आएगा, जो आपका कोड लास्ट में निकल के आएगा, ये क्या होगा, ये डिकोड होके आपका आया है, ठीक है। जो आपकी इनकोड वैल्यूज़ थी, जो इनकोड के सोल्यूशन थे, उनसे डिकोड होके आ गया। तो देखिए जो हमने इनकोड में क्वेश्चन लिया था वो हमें डिकोड होके मिल गया। तो I hope आपको Decoding अच्छे से क्लियर हो गई होगी, क्योंकि Decoding बहुत ईजी होती है एज़ कंपेयर इनकोडिंग के। लेकिन इनकोडिंग को ही मैंने बहुत अच्छे से आपको एक एक वैल्यू दे के समझा दिया है, तो आप उसको अपने हम आपसे करोगे, एक बार ट्राई करोगे खुद से करने की, तो अच्छे से आ जाएगा समझ में। तो ये था एल जेड सेवन सेवन का Decoding. L Z seven seven की आपने इनकोडिंग पढ़ ली है, ये आपकी Decoding थी। बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है आपका, एग्जाम में एल जेड सेवन सेवन या एल जेड सेवन एट से एक क्वेश्चन ज़रूर आता है। तो आज के लिए इतना ही, नेक्स्ट लेक्चर में हम एल जेड सेवन एट की बात करेंगे। Thank you so much student.